नमस्कार दोस्तों। दोस्तों अभी कुछ दिन पहले CBI ने डॉक्टर स्वामी के लेटर के जवाब में एक लेटर लिखा था, जिसमें CBI ने कहा था कि CBI अपनी जांच कर रही है और इनके लिए वो अलग-अलग जगह पर विजिट कर चुकी है। जिसमें CBI ने अपने पॉइंट नंबर छः में जो है कुछ ऐसी जगहों का जिक्र किया था जिनमें Aligarh, फरीदाबाद, हैदराबाद, मुंबई और मानेसर जो कि गुड़गांव में आता है, इनका जिक्र किया था। इनमें कुछ जगहों के बारे में जो है ज़्यादातर जानते हैं कि वहाँ पर क्या-क्या कनेक्शन है, जैसे कि मुंबई में SSR खुद रहते थे, पटना से वो बिलोंग करते थे और फरीदाबाद से आनंदी की तरफ जो है सुई घूमती है। अब बसते हैं हैदराबाद, मानेसर और Aligarh. हैदराबाद से जो कनेक्शन निकल के सामने आ रहा है वो निकल के आ रहा है कि सिद्धार्थ पिठानी जो है हैदराबाद से बिलोंग करता है, जो कि उसका होम टाउन है। पिठानी मुंबई में रहता है, लेकिन जिस तरह से CBI ने अपनी जांच में हैदराबाद का जिक्र किया है उससे ये बात क्लियर होती है कि CBI पिठानी के बैकग्राउंड के बारे में छानबीन कर रही है या छानबीन जो है कर चुकी है। पिठानी हमेशा से इस केस में उतना ही अहम रहा है जितना ताई या उसकी फैमिली। क्यों पिठानी भी जो है उन्हीं लोगों में से है जो SSR के घर में रहते थे, तो उसकी छानबीन करना उतना ही ज़रूरी है जितना ताई की। इसके अलावा एक जगह मेंशन था Aligarh, जिसको काफ़ी लोग जो है समझ ही नहीं पा रहे थे कि Aligarh में क्या है, SSR का क्या कनेक्शन हो सकता है Aligarh से। तो जिन्हें नहीं पता है उन्हें बता दूं कि Aligarh में दीपेश सावंत की फैमिली रहती है। दीपेश वही जो सुशांत का नौकर था। Aligarh दीपेश का जो है होम टाउन है और आप जो है सबको पता है कि दीपेश इस सारे खेल में कितना बड़ा मोहरा है, क्योंकि दीपेश ही वो शख्स है जो वैसे तो SSR के घर में नौकर था, लेकिन उसके नशा करते हुए की कई फ़ोटोज़ और वीडियोज़ जो है वायरल हुई थी जिस टाइम सुशांत की डेथ हुई थी। इतना ही नहीं, दीपेश के इंस्टाग्राम पेज पर काफ़ी ऐसी पिक्स अपलोड की थी जो दीपेश को शक के घेरे में खड़ा करती हैं। लेकिन जैसे ही दीपेश की वो इमेज, वो पिक्स जो है वायरल होनी शुरू हुई थी, तो दीपेश ने क्या किया कि अपना जो अकाउंट था वो प्राइवेट कर दिया था। अब बात करता हूँ मानेसर गुड़गांव की। मानेसर गुड़गांव में जाने के दो कारण हो सकते हैं। एक SSR के जीजा आईपीएस जो है वहाँ पहले गुड़गांव में पोस्टेड थे, वहाँ पे उनकी जॉब थी, तो एक तो ये कारण हो सकता है। दूसरा कारण ये है कि गुड़गांव में SSR की एक प्रॉपर्टी है, वो प्रॉपर्टी क्या है वो नहीं पता, लेकिन SSR की प्रॉपर्टी है, वो फ्लैट भी हो सकता है, घर भी हो सकता है और वो कोई फार्म हाउस भी हो सकता है। काफ़ी लोगों को ये पता होगा कि गुड़गांव में SSR की एक प्रॉपर्टी है, वो फ्लैट है, मक, आ, मकान है या फार्म हाउस है, इस वो कोई क्लियर नहीं है, लेकिन वहाँ पर SSR की प्रॉपर्टी है ये क्लियर है, जहाँ SSR बीच-बीच में अपनी छुट्टियाँ मनाने जाता रहता था। मानेसर का अभी तो यही कनेक्शन है जो लोगों के सामने आ रहा है, लेकिन मानेसर की इससे भी अलग कोई वजह है या नहीं ये तो CBI ही बता सकती है जब उसकी फाइनल रिपोर्ट आएगी। CBI ने जो प्लेस मेंशन किए हैं वो केस में कितने अहम हैं ये हम सब जानते हैं।
लेकिन CBI उन जगहों पर कितनी तहकीकात कर पाती है, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा जब उसकी रिपोर्ट आएगी। लेकिन इसके उलट वहाँ के पुलिस कमिश्नर ने ये बयान दे चुके हैं कि अभी दो दिन पहले बयान दिया था कि उनकी पुलिस को बदनाम किया गया था SSR case में, जबकि CBI की जांच भी जो है उनकी जांच पुलिस जांच के से अलग कुछ नहीं आएगी, यानी जैसी उनकी पुलिस की जांच थी वैसे ही CBI की जांच आने वाली है। वहाँ के सीएम साहब का भी जो है यही बयान है कि उनकी पुलिस को बदनाम किया गया था और अब फैसला भी जो है वैसा ही आएगा जैसा उनकी पुलिस ने जो है जांच में फैसला लेके आई थी। लेकिन सवाल आता है कि जब अभी CBI का फैसला आया ही नहीं है तो ये फैसला कैसे कर दिया कि पुलिस को बदनाम किया गया है या नहीं? क्या ये लोग जो है CBI का फैसला जान चुके हैं कि CBI भी इनकी पुलिस जैसा फैसला सुनाने वाली है? आपको क्या लगता है दोस्तों कि राजा और सेनापति के बयान के पीछे का कारण क्या हो सकता है? क्या ये डर रहे हैं या ये कॉन्फिडेंट है?